छब्बीस अप्रैल को दूसरे चरण में Bhilwara में लोकसभा चुनाव होने वाला है। BJP ने Bhilwara से सांसद सुभाष बिहाड़िया का टिकट काटकर Damodar Agarwal को प्रत्याशी बनाया है। साथ ही आपको बता दें, CONGRESS ने वरिष्ठ नेता C. P. Joshi को मैदान में उतारा है। आपको इस बात से भी अवगत करा दें कि C. P. Joshi Bhilwara से ही दो हज़ार नौ में चुनाव लड़कर केंद्रीय मंत्री बने थे, इसीलिए BJP के लिए जीत की ये राह आसान नहीं होने वाली। अब देखने वाली बात यह होगी कि राजस्थान के इस रण में जनता किसका साथ देती है। NDTV Rajasthan की टीम ने Bhilwara की जनता के बीच जाकर चुनावी माहौल जानने की महिलाओं से खास बातचीत की है। खास पे
जो काफी समय से सत्ता और संगठन दोनों का काम कर चुका है। अब टक्कर तो दोनों नेताओं के बीच में है, मगर आम जनता क्या सोचती है ये जान लेके आया है Bhilwara में महिला बातचीत करने चाहे आज जानेगा एनडीटीवी क्या मुद्दे हैं लोकसभा क्षेत्र के, क्या लोगों की समस्या है और कितना दोनों जो राजनीतिक दल है वो दिए गए पुरानी घोषणाओं पर खरा उतरे हैं। मधु जी, आप तो काफी समय से सार्वजनिक जीवन में, सामाजिक जीवन में सक्रिय हो, आप पार्टियों के द्वारा दिए जा रहे निर्णयों से
हमेशा होता है कि पचास परसेंट हम महिलाओं को हम लोग टिकट देंगे, लेकिन जब चुनाव आते हैं या कभी कोई पद की बात आती है तो सरकारों के द्वारा महिलाओं को बिल्कुल गौण कर दिया जाता है। जो महिलाएं हमेशा काम करती है, जाती है, पार्टी की पूरी चद्दर जाजम सब उठाती है, जब वक्त आता है तो उनको हटा के और परिवार की महिलाओं को टिकट दे दिया जाता है। जब महिलाएं पचास परसेंट भागीदारी है, और अभी तो महिलाओं का ये है कि महिलाएं सबसे ज्यादा मतदान करती है, महिलाएं हर क्षेत्र में आगे बढ़ रही है, लेकिन राजनीति के अंदर महिलाओं को वो उचित स्थान नहीं मिल रहा है जो मिलना चाहिए। हम ये चाहते हैं और हम सब ये मांग करते हैं कि विधानसभा, लोकसभा, पंचायत, नगर परिषद, जिला परिषद, सभी जगह पचास परसेंट का आरक्षण हो और काम करने वाली महिलाओं को ही टिकट दिया जाए।
नहीं नहीं आरक्षण आरक्षण की बात तो की जा रही है, सरकार भी कह रही है हमने आरक्षण दे दिया। आपको लगता है कि उस आरक्षण में जो कहीं ना कहीं जातिगत आधार पर दे दिया जाता है या जिस तरह से वो आरक्षण है ऑलरेडी वहां पे दे दिया जाता है, महिला को पर्टिकुलर आरक्षण की प्रॉपर व्यवस्था नहीं हो पा रही है, जो जिस धरातल पे नहीं उतर रहा है।
नहीं, जहां पर आरक्षण है, जैसे नगर परिषद में आरक्षण है, नगर निगम में आरक्षण है, पंचायत में आरक्षण है, लेकिन क्या उन्हीं महिलाओं को टिकट दिया जाता है जो महिला वास्तव में काम करती है, या फिर उनको पपेट बना के कुर्सी पे बिठा दिया जाता है ताकि वो सिर्फ साइन करें और कोई काम न करें। तो हमारा ये सोचना है कि जिन जगह पे आरक्षण है उन जगह पर ऐसी ही महिलाओं को टिकट देके जिताया जाए जो वास्तव में प्रशासनिक दृष्टि से उचित हो और काम कर सकती हो।
मतलब एक सबसे बड़ी बात इन्होंने कही है मधु जाजू जी ने कि महिलाओं को टिकट तो दिया जा रहा है मगर ऐसी महिलाओं को चुन के लाया जा रहा है जो केवल रबड़ स्टाम्प है। इसी बात पर हम और आगे बात करेंगे। मैम, किस तरह से देखते हैं आप चुनाव सिर पे है, क्या लगता है आपको पिछली सरकारों के कामकाज से आप संतुष्ट हैं या क्या करना, ऐसा क्या होना चाहिए जिससे महिला के स्तर में बदलाव आए?
नहीं, सरकारों के कामकाज से तो हम संतुष्ट हैं, पर मतलब जो महिलाएं कार्य करता है, वाकई जो कार्य करती है, उनको आ, उनको भी आगे लाकर उनके को भी मतलब चुनाव लड़ने का मौका दिया जाए और उनसे भी उनकी कार्यशैली से भी कार्य करवाया जाए, न कि सरकार अपने मत, मत, कामों से कार्य करवाए, अपने मतों से। जो महिला कार्य करने में एक्सपर्ट है उनसे उनकी एक्सपर्टी ली जाए और उनसे कार्य करवाए करना चाहिए।
मतलब उसकी महिला की प्रतिभा का उपयोग करना चाहिए मोटा मोटा। आप क्या कहना चाहेंगे इस बारे में?
महिलाओं का तो इन्होंने काफी बोल दिया, या तो मैं तो जनरल बोल सकती हूँ कि जैसे सड़कों पर हम लोग देख ही रहे हैं ये बहुत ही ज्यादा टूट फूट हो रही है।
जी बोलिए।
एक जगह ठीक होती है फिर दूसरी जगह वापस खोदा खादी शुरू हो जाती है। तो मतलब इतना ज्यादा रोड खराब है कि यदि कोई लेडी मतलब निकले तो उसके भले ही डिलीवरी वहीं पे हो जाए, इतना ज्यादा उबड़ खाबड़ हो रखा है अभी रोड।
आप शिक्षा के क्षेत्र से जुड़े रहे, मैं इतना सा पूछना चाहता हूँ आपको, जो महिला सुरक्षा को लेकर जो कानून बने हुए हैं इनको लेकर आप संतुष्ट हैं, इसमें और बदलाव होना चाहिए?
मैं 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 शिक्षा के क्षेत्र से नहीं, मैं महिला बाल विकास से हूँ और मैं ये चाहती हूँ कि महिलाओं के सशक्तिकरण के लिए सरकार को कार्य करना चाहिए और जो वरिष्ठ महिलाएं हैं और वरिष्ठ नागरिक हैं उन्हें सरकार जो आरक्षण देती थी वो आरक्षण अभी भी पूरा होना चाहिए।
आरक्षण पूरा नहीं हो रहा है, आप क्या कहना चाहते हैं?
मैं तो यही कहना चाहूंगी कि Bhilwara के अंदर जो इतनी बड़ी पार्टी के लिए इस बार भी बहुत कश्मकश चला, विधानसभा में भी चला, लोकसभा में भी चला टिकट देने के लिए, लेकिन Bhilwara की स्थिति ये हो रही है कि हर जगह खड्डे, सीवरेज का काम चला, फिर उसके बाद में नालियों की तोड़फोड़ हर थोड़े दिन में, हर थोड़े दिन में ये प्र... तो ये मानना है कि हर कोई भी आप लोग जो सड़कों का काम करते हैं वो एक ही साथ होना चाहिए ताकि किसी को भी असुविधा नहीं हो आने जाने वालों।
मतलब महिला का दर्द केवल महिला का दर्द नहीं है, महिला महिला होती है। आखिर इन्होंने कहा केवल महिलाओं की बात नहीं, आम आदमी की भी बात।
आम आदमी की बात।
आप क्या कहना चाहेंगे?
महिलाओं को मौका मिलता है लेकिन परिवारवाद के आधार पर, योग्यता के आधार पर नहीं। तो मैं ये बदलाव चाहूंगी कि जो योग्य महिला है, जिनमें वास्तव में समझ है, पढ़ी लिखी है, शिक्षाविद है, उन्हें मौका दें। जो पार्टी से जुड़ी हुई है, हर कार्य करती है, सिर्फ परिवार देखकर और पैसा देखकर महिलाओं को मौका ना दें।
मतलब इनका कहना है कि राजनीति में महिला को मौका तो मिल रहा है मगर परिवारवाद के आधार पर मौका मिल रहा है, योग्य महिलाओं को मौका नहीं मिल रहा है। एक दर्द है। सुमन जी, आप तो सार्वजनिक जीवन में कलाकार भी हैं, क्या कहना चाहेंगे, क्या ऐसा कर रहा है सरकार जिससे महिला का उत्थान हो?
जी हाँ, कि चेहरे को चमक देना कुदरत का काम होता है, जीवन को ढंग देना हमारा अपना काम होता है। लेकिन ये जो प्रशासन जो काम कर रहा है, जो बनकर आ रहे हैं, जिनको हम अपना अमूल्य वोट देते हैं और हम आशा करते हैं कि वो कुछ करें, लेकिन वो काम नहीं हो रहा है जो होना चाहिए, तो वो होना चाहिए। और आधी आबादी जैसा कहते हैं कि महिलाओं को आधी आबादी जैसा हमको माना गया है, लेकिन ऐसा हमको कहीं देखने को नहीं मिलता है। वो ही आगे बढ़ती है, चाहे वो पढ़ी लिखी है चाहे नहीं पढ़ी है, लेकिन मौका उन्हीं को दिया जाता है जो अपने आगे से जो बहुत लेवल पे होते हैं राजनीतिक क्षेत्र में।
सुमन जी, आप तो कलाकार भी हो, तो आपको क्या लगता है कला के क्षेत्र में महिलाओं को जो स्थान मिलना चाहिए था Bhilwara में, राजस्थान में, वो अब तक मिल पाया नहीं मिल पाया?
उनसे। मैं कलाकार भी हूँ।
आपको दर्द है क्या इसका?
जी बिल्कुल दर्द है। महिलाओं को जहां भी स्थान मिलना चाहिए वो नहीं मिलता है, ऐसे लोगों को मिलता है जिनको कोई नॉलेज ही नहीं है। मैं तो ये कहती हूँ कि जो चुनाव है, जो खड़े होते हैं जो भी इस पद के लिए, वो एक क्वालिफिकेशन के तौर पे होने चाहिए। इसके लिए भी जैसे सारे एग्जाम्स होते हैं वैसे एग्जाम होने चाहिए और उसके बाद कोई राजनीति में उतरे। मेरा तो ये कहना है।
आप भी कुछ कहना चाहेंगे?
मैं तो मैं आमजन के लिए बोलना चाहूंगी कि आ, जैसे सड़कों की बात आ रही है, मैंने खुद ने मेरी आंखों से देखा है, मैं the Green's में रहती हूँ, रोड अच्छी भली है, उसमें वो, वो डंपर होता है क्या लाके उसे कुचल के और फिर उससे शुरू काम वापस सड़क बनाने का काम हो रहा है।
गृहिणी है,
मतलब जस्ट पैसा बनाने का काम हो रहा है ठेकेदारों द्वारा, गवर्नमेंट द्वारा।
मतलब ठेकेदारों को खुश करने के लिए, पैसे बनाने के लिए काम हो रहा है।
बिल्कुल ऐसा हो रहा है, मैंने देखा।
आप तो शिक्षा के क्षेत्र में जुड़े हुए हो, काफी काम किया है आपने। आप कैसा महसूस करते हैं, क्या ऐसा काम होना चाहिए जो महिला और बेटियों के लिए अच्छा रहे?
जी बिल्कुल, धन्यवाद। एक तो मैं ये चाहती हूँ कि जातिगत आधार पर टिकट ना दिया जाए। हम सामान्य श्रेणी की जो महिलाएं हैं, जनरल कैटेगरी, किसी व्यक्ति विशेष या जाति विशेष की बात नहीं करी, ऐसी पढ़ी लिखी महिलाओं को और जनरल कैटेगरी की महिलाओं को भी आगे लाया जाना चाहिए। और जो सीट दी जा रही है उस पर ये सुनिश्चित होना चाहिए, जैसे सुमन जी ने कहा एक एग्जाम, जैसे सी यू ई टी हो गया ना जनरल, वैसे एक एग्जाम कंडक्ट होना चाहिए, चाहे महिलाओं के लिए। जब हम आरक्षण की बात कर रहे हैं तो वैसे ही चाहे तो आप जातिगत आधार पर भी कर सकते हैं कि सामान्य श्रेणी वाली महिलाएं कहाँ जाएंगी अगर उनमें योग्यता है, परंतु क्योंकि वो सीट रिजर्व्ड है किसी विशेष जाति के लिए तो फिर वो नहीं हो पा रहा है। और सभी जितनी पार्टीज हैं वो फिर उसी पर ही ध्यान दे रही है। हम जैसे सामान्य श्रेणी के लोग और जो योग्यता रख रहे हैं, जो तीस तीस साल से दूसरे काम भी कर रहे हैं, वो आगे नहीं आ सकते। आज जब वोट चाहिए तो टूटी सड़कों पे चल के वो गाड़ियां आ रही हैं, वोट मिलने के बाद है ना वो सड़कों पे कभी वो वापस नजर नहीं आते। मैं एक सामान्य श्रेणी की महिला हूं, लेकिन मैं हमारे ऊंचे जो
पद पर हैं आसीन, मैं वहां तक अपनी समस्या लेके नहीं जा सकती। तो ऐसी कुछ व्यवस्था बनाई, जो भी सरकार आ रही हो, कोई भी सरकार आए, हमारा वोट तो उनको जाना चाहिए। यहाँ सभी मौजूद है जो कि हमारे लिए काम करे, हमारे बीच में रहे और हमें दिखे।
हमारे बीच में रहे, हमारे लिए काम करे। मैम क्या कहना चाहते हैं आप, सरकार कैसी बननी चाहिए लोकसभा चुनाव में?
मैं मैं सिर्फ इतना कहना चाहूंगी, क्योंकि आपने काफी लोगों के इंटरव्यूज ले लिए और सबने एक ही चीज कही है, बट मैं ये जरूर कहना चाहूंगी हर लेडी को, हर नारी को कि उनका इतना पावर है कि वो चाहे जो कर सकती है, वो पूरी सरकार को हिला सकती है। तो बस इतना ही उनसे कहूंगी कि आप अच्छे से अच्छे सरकार को चूज करें और अपना वोट दें, क्योंकि ये हमारा राइट है। Thank you.
<laughs> आपको क्या बोलूं भाग्यवाल फैमिली, आप तो लगातार समाज सेवा में कहीं ना कहीं लगे रहे हैं, तो आपको क्या लगता है, इन्होंने कहा वोट बहुत जरूरी है, किसको भी वोट दें, आप क्या कहना चाहेंगे?
वोट देना हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है और उस अधिकार का हमें पूरा उपयोग करना चाहिए। और मैं सभी से आह्वान करूंगी कि जो जो वोट दे सकता है वो जरूर से वोट देवें। और इसी के साथ साथ मैं चाहूंगी कि महिला सुरक्षा के लिए जो नियम बनते हैं उनको पूरी तरीके से लागू किया जाए। कहीं कोई छेड़छाड़ हो रही है पर अपना वर्चस्व दिखा करके उन केस को दबा दिया जाता है। तो मैं चाहूंगी कि आने वाली जो भी सरकार हो महिला सुरक्षा के लिए टॉप प्रायोरिटी रखे।
आप क्या कहना चाहेंगे?
ऐसी महिलाओं को टिकट दिया जाए जो थोड़ी बहुत पढ़ी लिखी हो। ऐसी महिलाओं को टिकट दिया जाता है जो पढ़ी लिखी भी नहीं होती है और उनके साथ में उनके परिवार वाले काम करते हैं, तो ऐसे में बहुत दिक्कत होती है। वो आ तो जाती है लेकिन उनको नॉलेज ही नहीं होती कि करना क्या है।
आप क्या कहना चाहेंगे, जिस तरह से महिलाओं की बात हो गई, महिला अधिकारों की बात हो गई, महिला स्वास्थ्य को लेकर कितनी चिंतित है सरकार और क्या लोकसभा चुनाव में ये मुद्दा रहेगा?
नारी शक्ति के अंदर शिव शक्ति है, इसको कम नहीं समझे, मैं इतना ही बोलूंगी आपको। और आप जो पूछ रहे हैं कि महिलाओं को क्या करना चाहिए, उनको अपने हक के लिए हर लड़ाई लड़नी चाहिए, चाहे वो घर वाल।
नहीं, लोकसभा चुनाव को लेकर क्या कहना चाहते हैं आप, ये बताओ।
बहुत समझ से अपना वोट देना है हम नारियों को, यही मेरा देश की हर नारी से मेरा यही आ, मतलब कहना है कि बहुत सोच समझ के हमें अपनी सरकार बनानी है, क्योंकि नारियों से ही देश चलता है। जैसे घर चलता है, समाज चलता है, उसी प्रकार नारियों से ही राष्ट्र चलता है।
महिलाओं को सबसे ज्यादा परेशानी है पीने के पानी की परेशानी। जो अपने पीने के पानी के बनास का जो पानी आता है वो प्राइवेट कॉलोनी में बिल्कुल भी नहीं दिया जाता है। उससे जो अपने खारा पानी आ रहा है उससे हमारे पूरे घर के नल पानी सब खराब हो रहे हैं। तो प्लीज पीने के पानी की व्यवस्था प्राइवेट कॉलोनी में कराया जाए, क्योंकि टैक्स वो भी भरते हैं, हर तरह के जो चार्जेस है वो भी देते हैं, फिर उनको पीने के पानी की, मीठे पानी की व्यवस्था उनके लिए क्यों नहीं की जा रही है? ये हमारा सबसे बड़ा सवाल है।
और यू I T वाले बोल रहे हैं इसमें ऐड नहीं हो आप लोग, क्या चक्कर है?
हम सबका एक ही अधिकार, हम सबके अधिकार एक जैसे।
यू I T वाले बोलते हैं आपने टैक्स नहीं भरा, ऐसे कैसे चल सकता है बताओ? सबने टैक्स भरा तो मकान बने तब तो टैक्स लिया हम लोगों सबसे।
लोकसभा चुनाव में घोषणाएं तो बहुत होती है, मगर किसानों के लिए धरातल पे कितना काम होता है ये जानने के लिए हम अभी किसानों के बीच में मौजूद हैं। भाई साहब, आप कौन से गांव से हैं?
सुवर्ण से।
क्या किसानों को लेकर जो क्या सोच है सरकार की, और क्या आपको लगता है जो घोषणाएं की जाती है धरातल पे उतर रही है?
अच्छी योजना आनी चाहिए, किसानों को फायदा मिलना चाहिए। किसान अभी परेशान हो रहे हैं, गेहूं की रेट नहीं मिल रही है। सरकारी रेट चौबीस सौ रुपये है और और मंडी के अंदर बाईस सौ तेईस सौ रुपये में गेहूं बिक रहे हैं। किसान परेशान हो रहा, मर रहा है किसान।
मतलब लागत भी नहीं निकल पा रही इन किसान का मान। आप कौन से गांव से भाऊ जी?
ये असर है वहाँ।
क्या क्या लग रहा है आपको, अभी मंडी में आए हो तो कैसा लग...
मंडी में आ रहा है, सरसों का भाव नहीं है और जवा का भाव नहीं है और पानी की समस्या है। बनास उंडी होगी, नदी का रेत उंडा उतर गया, कूड़ा सूख गया, पिलावे क्यों, यह समस्या है।
बजरी निकल रही, इससे भी किसान को नुकसान हो रहा है,
हाँ, नुकसान हो रहा, भारी नुकसान हो रहा।
तो विरोध नहीं करता किसान कभी?
विरोध करा करा कहीं हुए सब वोट देवा की टाइम पे कह देगा कि भाई ये सब फायदा हो जाएगा, पछे फायदा हो भी नहीं।
मतलब रेत रेत निकल रही है, बजरी निकल रही है, उससे भी किसान बड़ा बेहाल हो रहा है और जो धरती का पानी है वो नीचे जा रहा है, ये किसान की पीड़ा है। बात साहब, कौन से गांव से आप?
लसाड़िया राशमी तहसील।
क्या तकलीफ है, क्या मानते हो, कैसी सरकार होनी चाहिए?
पानी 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 की समस्या।
नहीं, कैसी सरकार कैसी होनी चाहिए? अब
BJP.
BJP होनी चाहिए, पर क्या मांग है सरकार से किसान के लिए?
पानी की मांग हो रही, पानी की सप्लाई सारी।
तो आप तो वहाँ जिस जगह पे हो वहां पे तो मातृकुंडिया की नहरें हैं, पानी है, तो भी पानी की तकलीफ हो रही।
हाँ, पानी नहीं है।
नहर है, तालाब बांध है, तो भी
हाँ हाँ, बांध है पर पानी नहीं आ रहा।
नहीं आ रहा है।
हम्म।
अभी हमारे बीच में कुछ युवा किसान भी है जिनसे जानते हैं। भाई साहब, आप किस चीज की खेती करते हैं सबसे ज्यादा आपको, और क्या आपको लगता है कैसी सरकार होनी चाहिए किसान के लिए?
चना, सरसों, मक्का की खेती करते हैं, ज्वार और ठीक है। सबसे बड़ी यही समस्या है किसान कर्ज माफी। दो हज़ार चौदह में मोदी जी ने लोकसभा चुनाव में कहा था कि हमारी सरकार बनते ही पहली मीटिंग में किसान कर्ज माफी का काम करेंगे, वो उन्होंने किया नहीं है। उसके बाद दो हज़ार उन्नीस में राहुल गांधी जी आए, उन्होंने कहा कि एक से दस तक गिनना, दस दिन में किसानों की कर्ज माफी हो जाएगी, उन्होंने भी नहीं की। बीच में पहले BJP आ गई दो हज़ार चौदह में, राहुल राहुल गांधी जी ने आके बोला, तो अपने दो हज़ार उन्नीस में राजस्थान में CONGRESS सरकार आ गई, फिर BJP आ गई। किसानों की कोई सोचने वाला नहीं है, बस यही दिक्कत है। मेजा बांध नहर है, उसमें मातृकुंडिया का पानी छोड़ा जाए अगर, तो हर साल मेजा बांध भर जाता है, उससे नहर द्वारा किसानों को पानी दिया जाए पिलाने के लिए खेतों में, तो हर साल किसानों के भरपूर मतलब चना वगैरह फसल हो जाती है, सरसों वगैरह।
अभी हमारे बीच में और भी कोई किसान है। भाई साहब, आप कौन से गांव से आए हैं?
अकोला से।
आपको से क्या समस्या है किसान की और कैसी सरकार होनी चाहिए?
BJP सरकार होनी चाहिए।
BJP सरकार तो होनी चाहिए, पर किसान क्या उम्मीद करता है भाजपा सरकार से?
किसान को अच्छी उम्मीद होनी चाहिए और अच्छी रेटें मिलनी चाहिए।
अभी रेटें मिल रही जिससे आप संतुष्ट नहीं किसान?
नहीं नहीं है, नहीं है,
क्या अभी कम मिल रही रेटें?
कम मिल रही है।
अच्छा,
अब बाईस सौ तेईस सौ में क्या मिले हमारे को?
कौन सी फसल में आपको गेहूं का, गेहूं या सरसों, किसमें फसल में?
सब में सब में कम मिल रहे हैं रेटे तो।
अभी हमारे बीच में और कुछ किसान है जिनसे भी पूछते हैं। बाबू जी, आप कौन से गांव से आए हैं?
अकोला से।
आपको ऐसा है क्या किसान की कैसी सरकार होनी चाहिए? सब कहते हैं, घोषणाएं तो बहुत करते हैं, पर सरकार कैसी होनी चाहिए?
किसी या तो BJP के यही के किसी सरकार ने न कर मान न करे।
किसान को कोई न्याय नहीं करता है। आप क्या चाहते हो, कैसी क्या बने, क्या हो किसान के लिए अब काम?
अरे ये तो बने तो खेवे बण जाना सब लगाओ वोटा के लिए सब करे तो पाछे टेम गिर खत्म बात पांच साल की बात ने बात पाची ने माने की कोने। हाँ वाह कहते ठीक से।
आपने किसान के लिए की करना
हाँ खी ने खी खी करे खी कर रही आप
मतलब की करना चाहो जो फायदो हो।
पानी खड़े खड़ी खड़ी આવી ને આપણે પાણી વાળી છોડી ને की नहीं करे। खाद की रेटा तो आसमान जा रही है, माँ के गेहूं है देखड़ी खाद तो BJP आगे तो आगे ये कर दे ये कर दे पर खई कोने खई है खाद तो रेटा बाईस हजार कमा की बाईस सौ तेईस सौ है जो बराबर।
खाद की समस्या बताइए। और एक युवा किसान और है भी हमारे बीच में, उनसे पूछते हैं वो क्या कहना चाहते हैं। आप क्या नाम भैया?
जी भाई साहब, मेरा नाम देवलाल चौधरी है, गांव हलेट से निवासी है हमारा, और मैं किसान का बेटा हूँ। और मैं ये कहना चाह रहा हूँ जैसे कि जैसे कि समर्थन मूल्य के ऊपर जैसे कि रेटें फिक्स होती है, तो वैसे थोड़ी और रेटें मिल जाए किसानों को तो उनको मतलब बड़ा फायदा हो सकता है। जैसे अभी गेहूँ चौबीस सौ के हैं, तो ये चौबीस सौ के जगह पे अगर छब्बीस सौ सत्ताईस सौ भी गेहूँ मिल जाते हैं अगर किसानों को, तो उनको मतलब बड़ा फायदा मिलता है, क्योंकि उनके घर में मतलब कुछ ऋण नाम से कुछ जैसे उधार ले रखे तो उनको पेमेंट देने में कोई समस्या नहीं हो सकती है। मतलब उनको कुल मिला के उनकी घर की आमदनी बढ़ सकती है। ये कि
खाद बीज मिल रहा है कि नहीं मिल रहा? आप किसान खुद किसानी भी करते हैं, आप खेती भी करते हैं, किसान के बेटे तो ही हैं।
हाँ, जैसे बीज तो मिल जाता है, पर बीज की रेटें भी वही हाई होती है, मतलब उसमें मतलब किसानों को मतलब ज़्यादा पेमेंट देके लेकर आना पड़ता है।
खाद बीज मिल रहा है कि नहीं मिल रहा समय पे?
और उसके साथ में ही जैसे बीज मिलता है तो मतलब खाद मिलता है तो खाद समय पे टाइम पे नहीं मिलता है। उसके साथ में जैसे कि मिला तो ब्लैक में मिल गया, कभी पचास रुपए कभी सौ रुपए कट्टे पे ज़्यादा लेके, तो किसानों को उस टाइम पे लेके फिर देना
कितने किलो का कट्टा आता है जिसपे आपको पचास रुपए सौ रुपए ब्लैक में देना पड़ रहा है?
मुझे मेरे अनुमान से जैसे पहले पचास का था, अब पैंतालीस का आने लग गया, तो पैंतालीस में जैसे पचास या पे सौ रुपये ज़्यादा देने पड़ते हैं।
हमारे बीच में कुछ ऐसे लोग भी हैं जो लगातार किसान से रोज रूबरू होते हैं, इनसे पूछते हैं। कचोलिया जी, आप तो रोज किसानों से रूबरू होते हैं, किस किस तरह की किसान समस्या का रोना रोता आपके सामने?
किसानों के तो बहुत सी समस्या है, बहुत सी बार भाव कम होते हैं, व्यापारी तो भाव होगा उसी आगे भाव होगा उसी से लेते हैं। उसके अलावा किसान को जो गवर्नमेंट ने समर्थन मूल्य कर रखा है, समर्थन मूल्य खुले पे हो, मतलब खुला जो किसान लाया चौबीस सौ रुपये के भाव है तो किसान को चौबीस रुपये से कम कोई व्यापारी कम पैसा नहीं देवे और गवर्नमेंट उस गेहूँ को तुलावे। और उनके बाद हो सकता है गवर्नमेंट ने तुला रही है चौबीस सौ में, हम नहीं कह रहे समर्थन मूल्य तुला रही है, परंतु किसान इतना अनपढ़ मतलब इतना पढ़ा लिखा नहीं है जो जो जन धन आधार कार्ड जाके ई मित्र पे जाके सौ दो सौ पाँच सौ रुपये खर्च करके दस बोरी गेहूँ तुलाने के लिए सरकार के समर्थन मूल्य पे आएगा।